नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसमें दोस्तों आपको डेली आंगनवाड़ी व शिक्षा विभाग की कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ की नोटिफिकेशन हमारे चैनल के माध्यम से आपको डेली सबसे पहले मिलती रहेंगी। तो आइए दोस्तों जान लेते हैं आज की लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में। फ्रेंड्स, आज की लेटेस्ट न्यूज़ उत्तर प्रदेश से संबंधित है, जिसमें उत्तर प्रदेश की महिलाओं के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है कि अब हाईकोर्ट ने आंगनबाड़ियों का बहुत ही लंबा इंतज़ार ख़त्म कर लिया है। यानी कि हाईकोर्ट ने उत्तर प्रदेश की महिलाओं के पक्ष में एक बड़ा निर्णय लेने का फैसला लिया है। दोस्तों, ये निर्णय आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए बाईस हज़ार पदों की भर्ती के समक्ष ये निर्णय है, जिसमें बाईस हज़ार पदों पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की विज्ञप्ति जल्द ही जारी की जाएगी। दोस्तों, आप ये न्यूज़ जानने से पहले अगर फ्रेंड्स आप वीडियो पहली बार देख रहे हो और अभी तक आपने मेरे channel all India GK and latest news update को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स आपके एक सब्सक्राइब करने से हमें और ज़्यादा काम करने के लिए मोटिवेट करता है। तो आइए दोस्तों ये पूरी जान लेते हैं। आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सीधी भर्ती 2018 उत्तर प्रदेश बाईस हज़ार पदों की होगी भर्ती। आवेदन कब करें इससे संबंधित पूरी जानकारी जानने के लिए वीडियो को पूरे देखें। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये पत्रिका की न्यूज़ है। आंगनवाड़ियों का इंतज़ार हुआ ख़त्म, हाईकोर्ट ने उनके पक्ष में लिया बड़ा फैसला। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हो जून चार 2018 की एक न्यूज़ है, उत्तर प्रदेश की न्यूज़ है, लखनऊ। उत्तर प्रदेश में जल्दी ही बाईस हज़ार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की होगी भर्ती। लखनऊ, उत्तर प्रदेश में जल्द ही बाईस हज़ार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की होगी भर्ती। हाईकोर्ट की लखनऊ खंडपीठ ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की भर्ती के मामले में स्पष्ट किया है कि मौजूदा समय में लंबित याचिका पर कोर्ट ने कोई अंतरिम आदेश नहीं दिया है। उत्तर प्रदेश में पाँच साल से रुकी बाईस हज़ार आंगनवाड़ियों की भर्ती का रास्ता साफ हो गया है। मामले में न्यायमूर्ति देवेंद्र कुमार अरोड़ा या न्यायमूर्ति संजय हरदोली की खंडपीठ ने यह आदेश दिया है। यानी कि दोस्तों बाईस हज़ार उत्तर प्रदेश में बाईस हज़ार आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की भर्ती को लेकर देवेंद्र कुमार अरोड़ा और संजय हरदोली की खंडपीठ ने यह आदेश जारी किया है। प्रांतीय बाल विकास परियोजना अधिकारी कल्याण एसोसिएशन की ओर से 2013 में याचिका दायर की गई थी। एसोसिएशन की तरफ से आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की भर्ती में आरक्षण लागू न करने व उनके सदस्यों को भर्ती में शामिल करने का आग्रह किया गया था। वहीं इस मामले को टालने का विरोध राज्य सरकार की तरफ से अपर महाधिवक्ता कुलदीप त्रिपाठी ने कहते हुए किया किया कि मौजूदा समय में कोई स्थगनादेश नहीं है। उन्होंने बताया कि यह मामला हाई कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक गया था और वहां से फिर हाई कोर्ट में वापस नहीं था, निस्तारण के लिए भेज दिया गया था।
मामले में कई बार नई नई तारीखें भी दी गई थी, लेकिन कोई फैसला अभी तक नहीं लिया गया। और अभी एक लेटेस्ट फैसला लिया गया है कि अब इन उत्तर प्रदेश की महिलाओं को जल्दी खुशखबरी देने जा रही है यूपी सरकार, यानी कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं की बहुत ही बड़ी भर्ती, जिसमें बाईस हज़ार पदों पर भर्ती होने वाली है। तो दोस्तों, इस लेटेस्ट न्यूज़ में यूपी उत्तर प्रदेश की महिलाओं के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है कि अब उनको जल्दी ही सरकारी नौकरी मिलने वाली है। यानी कि दोस्तों, आंगनवाड़ी कर्मचारियों यानी कि आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए बाईस हज़ार पदों पर जल्दी ही विज्ञप्ति जारी होने वाली है और जल्द ही आवेदन शुरू होने वाले हैं। तो दोस्तों, आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक, कमेंट और वीडियो को शेयर करना ना भूलें और लेटेस्ट न्यूज़ की अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकन पर क्लिक करें, जिससे कि मेरे द्वारा भेजी गई कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, ऐसे ही मैं लेटेस्ट न्यूज़ लेके आता रहूँगा जो आंगनवाड़ी और शिक्षा विभाग से संबंधित हो। तो दोस्तों, लास्ट में जय हिंद, जय Bharat, thanks for your watching my video.